देश में कोरोना से लड़ने वाले वारियर्स को आज देश की सशस्त्र बल अनोखे तरीकी से सम्मान दे रही है। भारतेवाई उसेना ने सुखोई जैसे लड़ाकोई मान के जरिये देश के अलग-अलग हिस्सों में स्थित कोरोना वाइरस अस्पतालों के उपर फूल बरसाने शुरू कर दिये। इसी बीच PGI M.E.R. चंडिगड के निदेशक डॉक्टर जगत राम के अनुसार M.W. वैक्सीन दवा का सेफटी टेस्ट पूरा हो चुका है। लेकिन इसका असल परिक्षन PGI चंडिगड एम्स दिल्ली और एम्स भोपाल में 40 रोगियों पर किया जाएगा। एक्टुली वो जो M.W. वैक्सीन है、 ये तो एक किसम की ड्रग है, जिसको की लोग M.W. वैक्सीन बोलते हैं। तो ये तो इसका सेफटी ट्राइल तो कंपलीट हो चुका है। सेफटी का मलब है कि वेजर इदिजिजाज सेफ और नॉट। पर जो इसका जो actual trial है वो तो तीन institute PGI, AIMS और AIMS भोपाल के बीच में होना है वो 40-40 patients में होना है तो ये कहना एकदम ठीक नहीं होगा कि ये successful हुआ या नहीं हुआ जब तक ये trial complete नहीं हो जाता प्लाज्मा ठेरपी का कैसे देश के काफी institute इसके बारे में trial कर रहे हैं और इसका एकदम सफलता या सफलता का निन्ने देना तो बहुत मुश्कल सा होगा क्योंकि कुछ ये भी कुछ लोगों ने कहा है कि इसका कितना effect होता है वो तो समय बताएगा कुछ institute से इसके positive result आएं कि जो जैसे जब कोई वाइरस अटेक करता है तो शरीर में जो antibodies बनते हैं तो जो जो मरीज ठीक हो जाते हैं उनका blood लिया जाता है और उसका जो plasma separate करके infected patient को दिया जाता है तो इसके trial के बाद में ही कहना यह एक सही होगा कि effective है या नहीं है एक तम short term में इसको बताना कि बिल्कुल सफल है ऐसे मुश्कल है यह तीनों institute के बीच में इसके formalities पूरी हुई है जैसे drug controller of India और जो ethical clearances की हो चुकी है जो safety के लिए जो दिया है safety के लिए जैसे जो जितने patients में दिया है इसमें कोई toxicity नहीं पाई गई है उसका मलब यह नहीं है कि यह जो trial है वो complete हो गया यह pre study trial है pre study studies करने से पहले का trial है